हे गाइस स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। भाई इंटीरियर देख के आपको कौन सी कार लग रही है? देखो, चाबी तो इसकी आई ट्वेंटी ऐसी है, जैसी आती है आई ट्वेंटी कार कौन सी है? अगर आप इंटीरियर से पहचान रहे हो तो देख लो, वरना एक बार बाहर चलते हैं, तब दिखाता हूँ मैं ये कौन सी है। ये है भाई आपकी आई ट्वेंटी नहीं है, ये है Grand i ten Nios Grand i ten Nios white colour में और petrol है ये। देखो भाई लुक्स काफ़ी अच्छे लगते हैं। लेकिन भाई जो इसका एक कुछ ब्लूइश ग्रीन एंड कौन सा कलर आता है, उस उस कलर में बहुत मस्त लगती है गाड़ी। इसमें मेरे को कुछ मतलब ठीक है, उतनी खास तो अच्छी नहीं लग रही। तो भाई चलिए पहले फ्रंट से स्टार्ट करते हैं और मैं मॉडल की बात करें तो ये भाई आपका i sports variant i ten Grand i ten का। यहाँ पर नियोस की बैचिंग मिल जाती है आपको और ये नियोस में कुछ ऐसा ब्लू करके ये अच्छा लगता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रंट से पहले देखते हैं कि क्या क्या इस कार में आपको फीचर्स मिल जाते हैं। petrol के हिसाब से क्या ये आपके बजट के हिसाब से कार अच्छी रहेगी। तो स्टार्ट करते हैं। ये है भाई इसकी हेडलाइट्स यहाँ से काफ़ी बड़ी अच्छी लगती है। हेलोजन इसमें आपको मिलती है जो येलो लाइट फेंकती है। यहाँ पर आपको Hyundai का लोगो मिल जाता है। और यहाँ पर इसके, यहाँ पर मिलते हैं आपको डी आर एल एल मतलब जिसे बोलते हैं एलईडी लाइट सॉरी जो B S x cars cars में जलती रहती है। और इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है 165 mm का। मतलब आई ट्वेंटी से तो कम है, लेकिन भाई पता नहीं कैसे मुझे ये आई ट्वेंटी से थोड़ी ऊँची लग रही है। यहाँ पर आपको मिल जाते हैं फॉग लैम्प्स यहाँ कुछ ऐसी ग्रिल मिलती है आपको, ये थोड़ी एल्यूमिनियम टाइप की। और यहाँ नंबर प्लेट लुक्स तो काफ़ी अच्छे लगते हैं, थोड़ी गाड़ी बल्कि लगती है आई ट्वेंटी से भी। और स्पोर्ट्स वेरिएंट में आपको यहाँ पर मिल जाता है आपका आर वी एम पर आपको इंडिकेटर मिल जाता है। और ये है भाई इसके कुछ एलोय व्हील्स अपोलो के इसमें टायर्स आते हैं, जिसकी प्रोफ़ाइल है 165 70 आर 14 14 इंच के आपको इसमें टायर्स मिलते हैं। और एलोय व्हील्स की बात करें तो ये काफ़ी भाई स्टाइलिश लगते हैं, थोड़े डायमंड कट टाइप अच्छे लगते हैं। यहाँ पर आपको Hyundai का लोगो मिलता है। और ये petrol है तो इसमें आपको फ्रंट में डिस्क मिलती हैं और पीछे आपको इसमें ड्रम मिलती हैं। और इसमें भाई petrol और डीजल दोनों में आती है, ऑटोमेटिक मैनुअल सब में आती है नियोस, लेकिन आपको डीजल में भी आपको ऑल डिस्क नहीं मिलती, आपको सिर्फ़ फ्रंट में डिस्क मिलती हैं। तो चलिए बाहर की बात हो गई, अब करते हैं एक बार इसके इंटीरियर की बात। पहले इंटीरियर से पहले इंटीरियर से पहले भाई पीछे के स्पेस की बात करते हैं, पीछे स्पेस कितना है? तो यार स्पेस तो गाड़ी में काफ़ी बढ़िया है, आपको मिलता है देखना कितना लेग स्पेस है मेरे पास, काफ़ी ज़्यादा स्पेस बचा है। और इसकी की यार काफ़ी एकदम मतलब आई ट्वेंटी ऐसी है बिल्कुल सेम। और यहाँ पर आपको मिल जाते हैं दो एसी वेंट्स और यहाँ से कुछ ऐसा आपको इसका इंटीरियर मिलता है। सन ग्लास होल्डर इसमें नहीं दिया गया है। और यहाँ पर आपको मिरर अप एंड डाउन करने का और ये कुछ एल्यूमिनियम टाइप का अच्छा लगता है। मिड वेरिएंट के हिसाब से आप देखो तो गाड़ी में फीचर्स काफ़ी हैं। और आप देखो ना मुझे इसका इंटीरियर भाई अपनी आई ट्वेंटी से थोड़ा ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। चलिए अब आपको आगे से दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर्स नहीं मिलता भाई। और ये है भाई इसका डोर जो काफ़ी प्रीमियम लगता है। यहाँ पर आपको वही एल्यूमिनियम टाइप का मिल जाता है। यहाँ पर कंट्रोल्स मिरर्स को फोल्ड करने के, यहाँ लॉक अनलॉक और मिरर्स को करने का अप एंड डाउन। यहाँ पर स्पीकर्स स्पीकर्स की क्वालिटी ठीक मिल जाती है आपको। और ये है भाई इसका प्रीमियम इंटीरियर काफ़ी बढ़िया लगता है। एक बार कार को स्टार्ट कर लेते हैं, देखते हैं कितनी आपको अंदर वॉइस मिलती है इंजन की। मैं सुना देता हूँ आपको। मतलब भाई काफ़ी रिफाइंड इंजन है, बहुत ही स्मूथ एकदम देखो तो। स्टेयरिंग हो चाहे आपकी गियर नॉक हो, Hyundai इसी चीज़ में भाई सबसे मस्त लगता है कि गियर नॉक वगैरह देखो तो एकदम स्मूथ मिलते हैं इसके। और यहाँ पर हैंड ब्रेक आपको, यहाँ seat belt remind seat belt के यहाँ कुछ पैसे पड़े हैं। यहाँ पर आपको एसी के कंट्रोल्स दिए गए हैं, ये भी काफ़ी प्रीमियम लगते हैं। यहाँ हज़ार लाइट ऑन करने का मिल जाता है आपको। कुछ ऐसे एसी वेंट्स, ये इसका काफ़ी प्रीमियम लगता है। और क्वालिटी की बात करें तो ठीक है इसकी। और यही भाई जो सेवन इंच का आपको आई ट्वेंटी मिलता है वो भी इसी में भी आपको मिल जाता है, काफ़ी बढ़िया लगता है ये। और ये इसकी कुछ एम आई डी जो इसमें आपको एट हज़ार आर आठ हज़ार आर पी एम तक, आठ हज़ार आर पी एम तक मिलती है petrol इंजन में, छः हज़ार तक मिलती है आपको डीजल में। और यहाँ पर इसमें आपको थोड़ा सा ये थ्री डी मिल जाता है। यहाँ पर फ्यूल का बताता है, यहाँ गाड़ी चल चुकी है आपकी seven thousand two hundred seven thousand सात हज़ार पच्चीस सॉरी। और एक साइड आपको कंट्रोल्स नहीं मिलते, एक साइड आपको मिलते हैं। यहाँ से वॉल्यूम अप वगैरह, यहाँ कॉल वगैरह काट करने का मोड वगैरह यहाँ से कर सकते हो। और आपको दो एयरबैग्स आपको मिल जाते हैं, एक फ्रंट में ही मिलते हैं आपको इसमें, यहाँ पर आपको कोई एयरबैग्स नहीं दिए गए। और सीट भाई अभी इस पर मतलब कवर नहीं लगवाया ना तो देखो गंदी भी हो गई। यहाँ देखो तो कितने दाग बन गए। तो यार कवर्स वगैरह लगवाने चाहिए। और यहाँ बॉटल होल्डर मिल जाते हैं दो आपको। यहाँ five speed manual gear box है, जैसे मैंने आपको बताया petrol इंजन है। और भाई गाड़ी स्टार्ट भी है, लग भी नहीं रहा। ग्लव बॉक्स काफ़ी ठीक स्पेस आपको इसमें मिल जाता है। यहाँ बॉटल होल्डर, स्पीकर्स क्वालिटी ठीक है इसकी। यहाँ पर आपको कुछ नहीं मिलता। इस साइड आपको मिरर दिया गया है। और भाई एसी विंड्स भी आपको इसके काफ़ी बढ़िया मिलते हैं। देखो तो एकदम भाई मुझे तो मर्सिडीज टाइप लग रहा है। लेकिन यार जिस प्राइस रेंज भी कार आती है इसका इंटीरियर मुझे बहुत अच्छा लगा, अपनी आई ट्वेंटी से भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। खैर ये petrol में एक बार मैं इसको चला के भी देखूँ, एक बार ड्राइविंग एक्सपीरियंस भी शेयर करेंगे कि कैसी चलती है ये कार। यहाँ पर आपको क्लच वगैरह का डिस्टेंस भी बताऊँ तो ठीक मिल जाता है आपको।
और भाई इंटीरियर की तो मुझे बहुत अच्छा लगा इसका इंटीरियर। और एक बार मैं आपको इसका इंजन खोल के दिखाता हूँ कि कितना छोटा है इसका इंजन या कितना बड़ा है। 1.2 लीटर का जो इसमें petrol इंजन आपको मिलता है, वो कहाँ से कहाँ से खुलता है? एक मिनट। इसका वो कहाँ से खुलता है मैं petrol का इसमें कहाँ है यार? अच्छा आपको यहाँ से मिलता है खोलने का। खोलते हैं और दिखाता हूँ आपको इसका एक बार बोनट। भाई बोनट वैसे अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें टू स्टार्स मिल चुके हैं इस कार को तो अपनी आई ट्वेंटी से ज़्यादा कुछ मेरे को अंतर नहीं लगता कि इसके ज़्यादा गेट हैवी है या वो है। ठीक है मतलब इसके के 1.2 लीटर का petrol इंजन जो 84 bhp और आपका 114 एनएम का टॉर्क निकालता है। ठीक है, वैसे कार भाई चलने वलने में स्मूथ है। एक बार ड्राइविंग एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर कर देंगे कि कार कैसी है। और 37 लीटर का आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है petrol में। और ये इसकी टेल लाइट जो काफ़ी बढ़िया लगती है। और यहाँ G I ten grand I ten की आपको बैचिंग मिल जाती है। और आप इसका, इसको ना हटा दिया करो अपनी कार से, क्योंकि चोरी होने का डर लगा रहता है। इसको मैं ही हटा देता हूँ। तो आप भी इसे हटा दिया करो। ये ज़रूरी नहीं है। इसमें भाई अपनी कार की इंफॉर्मेशन रहती है। अगर यहाँ से कार चोरी करना इजी रह जाता है, जो चोर करता है। यहाँ पर आपको सिर्फ़ दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। ठीक है? और बूट स्पेस की बात करें, इसका एक बार बूट स्पेस चेक करते हैं भाई। आई ट्वेंटी से थोड़ा सा कम है। टू सिक्सटी वन का आपको इसमें बूट स्पेस मिलता है। और ये इसका कार का कवर। ठीक है, वैसे गाड़ी जिस हिसाब से छोटी है, इसमें आपको लेग स्पेस या आगे की बात करें, हर स्पेस इसमें आपको ठीक मिल जाता है, बूट स्पेस भी। तो ये थी भाई एक वीडियो ग्रैंड आई टेन की, क्या आप इस कार को परचेस करना चाहोगे, petrol में या डीजल में, आपके ऊपर है। लेकिन कार बहुत अच्छी है भाई, फीचर्स में या इंटीरियर क्वालिटी देखो, क्वालिटी हर चीज़ की इसमें काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। तो वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।